हलो एवरिवान बदाईए सबसे पहले सभी में 24 के उन स्टूडेंट्स को जिन्होंने CF फाइनल्स के इंटर्मिडेट क्लियर किया है पर ये वीडियो बन बात कर रहे हैं नवेंबर 24 में आप जो स्टूडेंट एक्जाम देने वाले हैं और जो और इट के सब्जेक्ट से पर करी और और फिफ्टीन प्लस रांकर्स जिन्होंने में 24 में रांक सिक्यार करी है मैंने उनके साथ गूल मीड करी है और उनसे उनकी ऑडिट की अपर्ट फ्रम ओल्दी अधर सब्जेक्ट स्टार्टिजी कैसे पढ़ा वो समझी है उसके बेसिस पे ये डिस्कुशन अबन कर रहे हैं कि आतिन पार्ट्स में सबसे पहले हैं कि एसलियमज तो विडियो यह यही बंथ ती हुं दोस्तों अपिन पर पढ़ते हैं कि कहीं हम सेलेक्टिव चेकिंग करते हैं कहीं सैंप्लिंग करते हैं क्लों को सेम लौजिक आपके सिल्बश के लिए नग को एत्मिंटिली फाइनली एक्जाम से पहले एथिक हनेट पर करना पड़ेगा sampling कहीं पर भी काम नहीं आने वाली है बट त्यारी कैसे करनी है आपको मिनिममम तीन रिविजिन हम audit में करेंगे तो जो पहला रिविजिन होगा वह 100% होगा सारे topics का जब आखिरकार अपने 100% रिवाईजी नहीं कर पाएंगे तो उसका फाइदा क्या है वो भ करते हो तो second time में आपके खुद के पास एक professional judgment आ जाएगा कि क्या चीज़े skip की जा सकती है जिसको आप चाहके भी इत्ती बार पढ़के याद नहीं कर पाऊगे और वो judgment सही तभी आएगा जब पहली बार आप सारी चीज़े cover करोगे तो first time when you are studying you should cover 99% bare minimum in each and every topic second revision और third revision जब करोगे वहां पर आप क्या कर सकते हैं ethics or standard 100% और बाकी जगे selective selective कैसे बहुत जादा theory content कहीं आपको दिख रहा है तो उसकी इसमें आप स्कू स्किप कर सकते है तो सबसे पहले सवाल का जवाब cover कितना करना है मुझे 100% in ethics or standard based chapter I could be selective in the other chapters but first revision 100% subsequent revisions I'll get selective second question की सर मुझे तैयारी कै सबस्क्राइब बहुत बढ़ा है याद नहीं होता है इस फालतों की बाते बहुत आसानी से तुम audit की त्यारी कर सकते हो बस तुमको क्या करना पड़ेगा त्यारी करना पड़ेगी क्यों क्योंकि अब नए syllabus में जो syllabus है उसमें बहुत सारा content clip कर दिया गया है तो now it is very much doable I am not saying it's a cakewalk but group one के तीन paper में audit ही bottle नेके जो हमेशा आपको डर देगा और नहीं सर इस बार ज्यादा tough आया na audit तो अगली बार कुछ और tough आएगा अगर ऐसा आप सोच रहे हो तो कोई देखत नहीं है दोस्त पिर आपको करना होई है जो आपने मन में ठान रखी है तो वीडियो रिजल्ट आये का हो सकता audit tough ना है अगर consumption नहीं हुआ चारे chartered accountants बने इस बार तो audit ही नहीं बागी तीनों paper में दोनों paper में एकाथ कोई और paper group बन का tough हो जाएगा तो आप त्यारी worst के लिए करिए दोस्ति तो कैसे त्यारी करना है हमको second question how to cover preparation हमारी पहली बार सबसे पहले जब आप उठा रहे हो आप अल्रड़ी lectures देख चुके हो तो सबसे पहले revision से शुरू करने है आप power batch ले रहे हो तो आप वो भी देख सकते हैं तो revisionary batch या आप YouTube से revision जिसके भी आपने lectures देखें फर्स start with revision revision के बाद फिर आप उठाईए और आप वो पूरा का पूरा chapter खुचे करिए किस से करोगे आपकी किताब से ICI study material भूल के भी refer नहीं कर पाऊगे आप final में boring ये plane नहीं एक दम और उसमें आप एक समय के बाद ठक जाओगे तो बहुत सारी चीज़े छोड़ने लग जाओगे तो भूल जाओ उसको मेरा recommendation किया है जो भी material आप use कर रहे हो refer कर रहे हो अगर अपना यूज कर रहे हो तो drone chart sufficient है 73 marks तुशाल लेकर आया उसने pure drone chart से बढ़ाई करी थी इस redeem में 73 marks तो आप material fix कर लो उससे आपको पढ़ना है पढ़ना कैसे preferably पूरा दिन audit के लिए ना रखके तीन से छे घंटे रखे और बस कल जो आप पढ़ रहे हो उसमें पिछले दिन का revise करो उसके तरीके क्या हो सकते है simply आज आपने जो भी पढ़ा है उसका एक audio बना के revise कर लिए आगे बढ़ गए इतना भी sufficient है बट सबसे important एक time frame रखना कि इतने दिन में मुझे complete करना है नहीं तो पहले revision में बहुत ज़ादा time लगा दो पहले revision में आपका objective होना चाहिए holistic view आ जाए framework पूरा समझ में आ जाए हल लाइन क्या कह रही है यह समझ में आ जाए नहीं में नहीं डालना है यह पहला revision हो गया प्लस अभी खतम नहीं हुआ है revision video देखा self पढ़ाई करी अगले दिन पिछले दिन का revise करते करते जितना memorize हो सके उतना memorize करने की कोशिश के साथ फिर question bank लगे अब सर इस बार तो नहीं questions आए तो question bank लागे क्या फायता है क्योंकि आधे question नहीं आते हैं आधे repeat होते हैं आधे तो solve होंगे प्लस आपको समझ में आएगा जो आपने पढ़ा है उसको apply कैसे करना है questions में यहीं नहीं मेरा एक बहुत स्ट्रॉंग suggestion सुन दीजिए mcq practice करो फिछले time में mcq book मैंने आपकी साथ pdf शेर करिए telegram आप download कर लेना इस time में न मांठ मांक के questions आपके जो otherwise आप गलत solve करते हैं आप करके आऊगे तो mcq book audit में practice करना मस्त है मेरा ऐसा personal मानना है अगर आप वाकई audit में स्कूर सही में बढ़ाना चाह रहे हो तो और आप वही सोच रहे हो कि by luck बढ़ जाएगा तो ठीक है आप आपके इसाप से त्यारी करें तो सबसे पहले आपने क्या देखा कैसे cover करना है हमें करना है selective in other topics but 100% in standard based chapter 1 to 11 plus ethics chapter 19 second हमने देखा कि first में 100% करना है हमें revision first revision में पूरा cover करना है फिर वो judgment अपने आप आएगा second थर्ड में हम कुछ topics जो मैंने बताया हमा selective देख second कैसे cover करना है revision देखा उसके बाद में आपने अपनी किताब से पढ़ा किताब से पढ़ने के बाद में आपने question answers solve किया और फिर आपने आप होगा क्या निमोनिक्स यूज़ करना है नहीं करना है वो अपका personal preference अभी तक करते आयो तो करो अभी तक नहीं करते आयो तो नया मत और आखरी चीज़ where to cover कहां से cover कर सबसे पहले आप देख लीज़े आप जो भी material lectures यूज़ कर रहे हो अगर वो पूरे audit की coverage नहीं करात first group में audit is the bottleneck you should not take chances that is my personal suggestion तीन paper हो गए है तो आप वहां क्यों chances ले रहे हो simple सी बात है आपको लगता है कि आपकी किताब सब कुछ cover कर रही है जो study material में दिया हुआ है आपके lectures सब कुछ cover कर रहे है आपने fast के लिए हैं कहीं और के भी लिए कोई दिक्कत नहीं you can stick to it फिर अपनी तयारी में मेहनत की जर्वत है आप अपनी तयारी पर focus करिए जो भी decide करना है कर ल आखरी सवाल सर राइटिंग का क्या करेंगे लिख लिक क्या practice करें गया सिंपल जवाब है सिर्फ यह पूरी त्यारी करने के बाद दो full mock test दे देना sufficient है तुमको लगता है तो बहुत ज्यादा problem है तो इस case में what you can do is you can go with a part test और a chapter wise detailed test series जैसे एक अपनी वास्की होती है जिस compute key points के देते हैं और key points आपकी preparation से आपके prepare होएंगे दो test में आपको समझ में आ जाएगा evaluation के साथ कि हाँ मेरे वो key points आ रहे या नहीं किस पर focus करने है और कोई इसका simple कोई rocket science नहीं है बस इस तरह से करो के audit बढ़िया मस्त त्यार हो जाएगा आपको सिर्फ और सिर्फ दिमां करेंगे खुशिया बनाएंगे जैसे कई सारे students rankly audit में exemption score कि इस बार का paper दोस्तों जो result आए ना वो extreme है बहुत सारे student ने 60 plus score किया बहुत सारे students है जो 35 के round लुके हैं यानि extreme है इस बार क्योंकि paper इस बार का कैसा था बहुत सारे questions नहीं थे तो जिन्होंने पूरा बढ़ा वो selective कभी नहीं पढ़ना होने areas को उन topics को पूरा कर तो वो students जिन्होंने वाना आदेव डान exceptionally well बाकी को क्या हो गया वही 30-40 के बीच में कहीं रुक गए खोई दिक्कत नहीं है दोस्त अपने बार strategy आ चुकी है बस implement करना है वो आपको करना है साथे में करेंगे मुझ से क्या जर इस पर्टिकुलर से दोस्तों सारे के सारे ऑडियो पॉट्स जो भी ऑडिट की कुश्चिन मैंग लेता है आपको और वीडियो पॉट्स का फ्री एक्सेस बिलेगा सिर्फ अगर आपने lectures ले लिए को शित बैक बिलिए तो बिलेगा विचाता हो कि आप उसको यूस करके उनके पूरे के बुगरे के कोई एक कुश्चिन उढ़ा गया आप देख लीजिए में 24 तक कब इपर इंकॉर्परेटेड़ है किसमें आपकी इस कुश्चिन मैंग में जिसके भी audio pods उस पर अल्रडी इंकॉर्परेटेड़ है तो आप वहां से और भेहतर प्राक्टिस अप नवेंबर 24 तक साथ बना रहेगा आपना धन्यवाद